engineering के चार साल कंप्लीट करने के बाद मुझे पता चला engineering college की प्लेसमेंट और लिंक इन बायो वाली वीडियो सबको नहीं मिलती। अब कॉलेज का फोर्थ ईयर शुरू हो गया था और लौंडे अपना फ़ोन ऐसे छुपाते थे जैसे वो प्लेसमेंट के लिए अप्लाई ना कर रहे हों, बल्कि बवासीर के इलाज के लिए। लेकिन ये सब देखकर मैं बहुत कॉन्फिडेंट हो रहा था, क्योंकि मैं भूल रहा था सात परसेंट अटेंडेंस और हर सेमेस्टर में बैक। सोचो ये चूतिए मुझसे इनसिक्योर हो रहे हैं, जिसको नाइन्टी परसेंट कंपनी अपने इंटरव्यू क्राइटेरिया में ही नहीं रखती है। अब कॉलेज की प्लेसमेंट शुरू हो गई थी और मैं all is well all is well बोल रहा था, और ये बोलते बोलते फिफ्टी परसेंट कंपनी आकर चली भी गई। फिर मुझे लगा कहीं ऑल is well मेरा भगवान ऐसा तो नहीं ले रहे हैं, सब ठीक है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने ऑल is well बोलना छोड़ दिया और मैंने भी वही किया जो इंडिया के पचास परसेंट लोग करते हैं ऐसे सिचुएशन में, अपने से बेकार इंसान का साथ, कंपैरिजन सेटिस्फैक्शन। फिर मैं कॉलेज में गया और पता किया विशाल नाम का लड़का सिक्स परसेंट अटेंडेंस और सेमेस्टर के बैक को वो क्रिकेट का सिक्स समझता था, हर सेमेस्टर में सिक्स मारना चाहता था। फिर ऐसे ज्ञानवादी लंड से मैं मिलना चाहता था। मैं गया hostel, room number sixty nine. मैंने गेट नॉक किया, विशाल गेट खोलता और हाँ बोलो। एक बार को मैं सोचा कुछ गलत कर दिया क्या इसके साथ। फिर मैंने बोला भाई यार कॉलेज में सबका प्लेसमेंट हो रहा है, हम ही दोनों का नहीं हो रहा है, इतने बुरे हैं क्या भाई हम लोग। बोलता है कौन भोसड़ी का बोल रहा है, जब बढ़िया कंपनी आएगी तब तो बैठूंगा। तो मुझे लगा मजाक कर रहा होगा। मैंने कहा बहुत मजाक करते हैं भाई, पागल वगल हो क्या बे। मेरी गांड फटी थोड़ा, और उसका एक्सप्रेशन और हाव भाव देख के लग रहा था या तो सात आठ साल के रिलेशनशिप में कटा है या फिर किसी ने अंधेरे में गांड मारी उसकी। फिर मैंने बोला चाय सुट्टा पीने चलेगा भाई? कहता है तू पिलाएगा सिगरेट? बोलता है हाँ चाय भी। फिर मैं कहा चल। फिर धीरे धीरे विशाल के साथ मेरी बॉन्डिंग बढ़ रही थी, क्योंकि इसके साथ होने से मैं बहुत अच्छा फील करता था कि इससे तो बढ़िया ही हूँ मैं। और मुझे फेक कंपनी के कॉल भी आते थे। मैं लाउड स्पीकर पर कर कर बोलता था या I am not interested. एक दिन मैं विशाल के रूम में दारू लेकर पहुंचा और हम दोनों बैठकर दारू पी रहे हैं और धीरे धीरे माहौल इमोशनल हो रहा है। मैंने कहा भाई यार तुझे प्लेसमेंट क्यों चाहिए भाई? बोलता है मैं नहीं बताऊंगा भाई। मैं फिर बोला यार भाई मैं समझ सकता हूँ यार, माँ बाप इतना पैसा लगाते हैं और हम लोग को जॉब भी ना मिले, इतनी जिम्मेदारियाँ, तेरा दर्द मैं समझता हूँ भाई। कहता है नहीं भाई मैं वहाँ जाता हूँ बस देख कर चलाता हूँ, कर नहीं पाता। मैं कहा कहाँ? कहता है रेड लाइट भाई। अब ये सुनकर नशे ने मेरा साथ छोड़ दिया।
क्योंकि मैं आया तो था इसके साथ खुद को अच्छा फील कराने, लेकिन ये मुझे गलत डायरेक्शन में इन्फ्लुएंस ना कर दे, तो मैं थोड़ी एक्टिंग करके सोने की एक्टिंग कर रहा था और ये बड़बड़ाए जा रहा है वैसे ही बैठकर, वो रेड लाइट वाले को नहीं छोड़ूंगा, अब देखकर बस नहीं आऊँगा, बस एक बार जॉब लग जाए फिर पूरा पूरा। और ऐसे बोलते बोलते वो टॉयलेट चला गया और टॉयलेट के बाद आया, कुछ नहीं बोला, आराम से सो गया। फिर हम जब सुबह उठे तो पता चला कॉलेज में एक कंपनी आई है बी पी ओ, बारह हज़ार पर मंथ सैलरी पर। जब कॉलेज में किसी ने नहीं भरा तो एच ओ डी ने बिना पूछे हम दोनों का नाम डाल दिया यार। मैं विशाल के पास गया, बोला यार हम लोग इतने बुरे हैं, बारह हज़ार पे काम करेंगे, मजदूर दिख रहे हैं। विशाल बोला भाई कह रहा था ना जब बढ़िया कंपनी आएगी तब बैठूंगा, देख आ गई अब बताऊंगा मैं। मैं कंफ्यूज हो गया क्योंकि इतना कॉन्फिडेंटली वो समझा रहा था, स्टॉक्स, ग्राफ, कंपनी की ग्रोथ एक साल में आसमान की गांड फाड़ देगी, ये वो। लेकिन फिर जब मैंने थोड़ा दिमाग लगाया तब पता चला कि मैं तो आया था खुद को अच्छा फील कराने के लिए इसके पास, लेकिन इसने ज़िंदगी से ही समझौता करके बैठा है। अब शाम में इंटरव्यू है और ये पता नहीं कहाँ कॉल कर करके, हाँ भाई फॉर्मल चाहिए, हाँ भाग भोसड़ी के। थोड़ी देर के बाद मेरे पास आया और बोला सी एस ब्रांच के अनिल सर के पास जाओ और फॉर्मल ड्रेस लेते आना। फिर मैं लेकर आया, दिया। अब विशाल प्रेस करते हुए पता नहीं क्या क्या बड़बड़ा रहा है, कंपनी की ग्रोथ मेरे ऊपर डिपेंडेंट है, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ और ये जॉब तो मुझे चाहिए ही, क्योंकि अब रेड लाइट एरिया पर जाकर देखना नहीं पड़ेगा, बस इमेजिनेशन से सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पा रही है। ये सब खड़ा होकर मैं देख रहा हूँ। विशाल इकलौता ऐसा लड़का था पूरे कॉलेज में जिसको मैं ज्ञान दे सकता था। तो मैंने बोला जाकर, विशाल थोड़ा कॉन्फिडेंट रहना और ज़्यादा टेंशन मत लेना। मेरी तरफ देखता है विशाल, प्रिपरेशन कर रहा हूँ, डिस्टर्ब कर रहा है क्या? मैं कहा नहीं भाई, मैं थोड़ा सा जानता हूँ, इस वजह से तुझे बता रहा हूँ। तो बोलता है ठीक है और बता कैसे अंदर जाना है, क्या बोलना है, क्या करना है। तो मैंने थोड़ा सा उसको टिप्स दिया अपने लेवल पर। मैंने बोला कॉन्फिडेंट रहियो और कोशिश करना इंग्लिश में बात करने की। अब हम इंटरव्यू देने के लिए पहुंच गए। वहाँ पर इंटरव्यूअर को देखते ही पता नहीं क्यों मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ गया। गुटखा चबा रहा था यार इंटरव्यूअर, और बारह हज़ार सैलरी के लिए वो तीन राउंड ले रहा था इंटरव्यू। अब मैंने इंटरव्यू दिया, मेरा तो क्लियर हो गया। अब विशाल फर्स्ट राउंड के लिए एंटर करता है, नहीं कम इन सर। अब इंटरव्यूअर की गांड फट गई थी सुनते ही। इंटरव्यूअर कहता यस कम इन। फिर विशाल जाता है और बैठता है, ऐसे देखता है इंटरव्यूअर को।
इंटरव्यूअर बोलता है ऐसे क्यों आ रहे थे? बोलता है कॉन्फिडेंट हूँ सर। फिर इंटरव्यूअर बोलता है ऐसे क्यों देख रहे हो? बोलता है कॉन्फिडेंट हूँ सर। और एक टक देखे ही जा रहा है, सोचो उस पर क्या बीत रही होगी। अब इंटरव्यूअर ने डरते डरते पूछा, do you know Excel? तो विशाल बोलता है, yes I know, I have use, let you know that I have daily purpose things and I use. अब शायद इंटरव्यूअर की इंग्लिश ख़राब होगी थोड़ा, इस वजह से बोला हिंदी में बोलो। तो विशाल हिंदी में बोलता है, मेरे पास तीन चार है, मैं रोज़ पहनता हूँ एक्सल टी शर्ट। अब इंटरव्यूअर ने डिसाइड कर लिया था लेना तो नहीं है इसको, लेकिन मुझे लग रहा था कि इंटरव्यूअर कहीं ना कहीं साइकोलॉजी में इंटरेस्ट रखता था और अपने एनालिसिस के लिए उसको दो या तीन राउंड तक ले गया। दूसरे राउंड में विशाल से इंटरव्यूअर पूछता है, can you do work in my company? तो विशाल जवाब देता है, I am hard worker. Interviewer ने पूछा हार्ड वर्कर मीन्स? तो विशाल बोलता है सख्त काम। अब थर्ड राउंड में इंटरव्यूअर पूछता है विशाल से, why do you want this job? Vishal बोलता है मैं बस देख कर चला आता हूँ, मुझे करना भी है। इंटरव्यूअर बोलता है क्या? बोलता है रेड लाइट। अब प्लेसमेंट तो नहीं हुआ विशाल का, लेकिन बाहर मुझे इंटरव्यूअर दिखा मेडिकल स्टोर पर डिस्प्रिन की गोली खरीदते हुए। मैं गया इंटरव्यूअर के पास पूछने कि कब से ज्वाइन करना है सर? बोलता है किसको? मैं कहा सर अभी जो इंटरव्यू दिया हूँ मैं, क्लियर हो गया ना मेरा? कहता हाँ हाँ अरे हाँ वो तो मेल आ जाएगा तुमको। मैं समझ गया, विशाल की साइकोलॉजी समझते समझते इस इंटरव्यूअर की साइकोलॉजी ख़राब हो गई। फिर मैं जॉब लोकेशन पर निकल गया, लेकिन मुझे पता नहीं विशाल का क्या हुआ। लेकिन जब दो साल के बाद वापस आया, जब मेरी विशाल से मुलाकात हुई, मैं हैरान हो गया। उसके हाथ में अंगूठी, आईफोन, पर्स, गाड़ी। मैं कहा भाई लंबा पैकेज। मुझसे बोलता क्या खाएगा क्या पिएगा। और अभी भी मेरी कंडीशन वही है कि मेरे माइंड में ख्याल तक नहीं आता है कि एक पर्स ले लूँ। मैंने कहा भाई यार कौन सी कंपनी है, मेरा भी थोड़ा रेफरेंस वगैरह दे, बता कहाँ है। कहता यही बिल्डिंग है। मैंने कहा ये बिल्डिंग है? कहता भाई बोलता था ना, बस देख कर आ जाता हूँ कि या नहीं, अब पैसा भी मिलता और सब मिलता है, रुक तेरे लिए बात करता हूँ। Thank you guys.